pf का पैसा निकालने के लिए, विड्रॉल करने के लिए pf के पोर्टल पे KYC अपडेट होना जरूरी है और वो भी वेरीफाइड होना जरूरी है। और जब आप KYC के लिए जाते हैं, अपना बैंक अकाउंट, Aadhar Number और PAN Number इंटर करते हैं, तो जहां आप काम करते हैं या काम करते थे उसके तरफ से approval होना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आप पैसे विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। और जानबूझ करके company लोग जो है आपका KYC approve नहीं कर रहा है, तो ऐसे कंडीशन में ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको वो रास्ता मिलेगा जहां पे आप खुद से ये काम करवा सकते हैं और बहुत ही आसान तरीका से आपका KYC approve हो जाएगा। लेकिन उसके लिए पहले समझना होगा कि ऐसे कौन-कौन से रीजन है कि आपका KYC approve नहीं हो रहा है। दो तीन रीजन हो सकता है। सबसे पहला रीजन हो सकता है कि जिस company में आप काम करते हैं उसके पास डिजिटल सिग्नेचर नहीं है तो KYC approve नहीं होगा। दूसरा होगा कि वो जो company है जिसमें काम कर रहे हैं वो company बंद हो गया है। और तीसरा होगा कि जिस company में आप काम कर रहे थे, आप काम छोड़ चुके हैं, छोड़ चुके हैं मतलब कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम हुआ होगा, अब वो जानबूझ करके आपका KYC नहीं कर रहा है। इसीलिए पहले इस वीडियो में जो तीनों बात है वो बताने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर किसी company में अभी करेंटली आप काम कर रहे हैं या आपका कोई सर्किल में लोग काम कर रहा है तो उसको कहिए जल्द से जल्द company में रहते हुए KYC approve करा ले, अदरवाइज बाद में आपको परेशान करेगा। और इसके बाद जो मैं वीडियो में सॉल्यूशन बताऊंगा उसी के रास्ते से सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक ना। तो चलिए अब समझते हैं, जिस company के पास डिजिटल सिग्नेचर नहीं है उसको डिजिटल सिग्नेचर बनवाएगा तभी जाकर के KYC approve कर सकता है, अदरवाइज नहीं कर सकता। तो वो अलग केस हो जाता है कि डिजिटल सिग्नेचर बनवा ले, मैं रीजन बता रहा हूँ। दूसरा हो गया कि जिस company में आप काम कर रहे हैं, काम छोड़ चुके हैं और बाद में आप जब कोई जरूरत हुआ KYC करवा करके आप पैसा विड्रॉल करना चाहते हैं, पता चला वो company एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, वो company का ना पता है, ना आप ईमेल एड्रेस है, ना कांटेक्ट कर पा रहे हैं और company भी बंद हो चुका है, अब कहाँ जाइएगा। तो इस कंडीशन में आपको क्या है कि जो लोकल pf अथॉरिटी होगा, जहां पे ऑफिस होगा, आप सर्च कर लीजिएगा आप जिस एरिया में रह रहे हैं उस एरिया का जो है pf का ऑफिस कहाँ है, और ये पता आपका pf का जो नंबर है ना उसी से पता चल जाता है। आप जो है यूएन नंबर से इंटर करिए और जब आप देखेंगे कि पुराना जिस company में काम कर रहे थे तो उसका जो है कोड होगा वो जो है लोकलाइजेशन जो है मतलब कि जहां पे लोकल में रहता है उस एरिया का कोड होगा, जिससे आप पता कर सकते हैं और वो नंबर से आप सर्च कर सकते हैं कि आपका लोकल pf ऑफिस कहाँ है, वहां जाइए, वहां आप जो है पुराना जो है company में काम कर रहे थे उसका डिटेल डालिए लिखित में, और इसके बाद आप अपना यूएन नंबर, आप अपना Aadhaar, PAN number, bank account, सब कुछ जो चीज़ जरूरत है ऑनलाइन वेरीफाई करवाने के लिए वो सब डिटेल जा करके आप ऑफिस में जाके सबमिट करेंगे ऑफलाइन मोड में।
आपका काम हो जाएगा। और तीसरा कंडीशन जो आता है जिसमें है कि company जानबूझ करके आपका KYC approve नहीं कर रहा है, वो आपको परेशान कर रहा है क्योंकि आप company छोड़ चुके हैं और जब छोड़ चुके हैं तो वो चाह रहा है कि आप पैसा विड्रॉल ना करें। तो जिन लोगों को जानकारी नहीं है उनको तो ये कंपनियां परेशान कर सकती है। और अपने इंडिया में ऐसा सिस्टम है कि लेबर कोड इतना स्ट्रांग है और मतलब जो काम कर रहे हैं उसके लिए इतने कानून है, इतने रास्ते हैं कि अगर जिनको जानकारी हो जाएगा तो कंपनियां कभी शोषण नहीं कर सकती, कंपनियां कभी परेशान नहीं कर सकती है, ठीक ना। तो चलिए उसका रास्ता क्या है? उसका रास्ता ये है कि सबसे पहले आप प्रेम से जाइए, उसको समझाइए। एचआर डिपार्टमेंट होगा जहां पे हायरिंग का डिपार्टमेंट होगा, company में होगा। अगर नहीं है कोई बात नहीं, छोटी मोटी company है, छोटी मोटी का मतलब है कि बहुत बड़ा नहीं है, अरबों का company नहीं है, जहां पे डायरेक्ट company के मालिक से बात कर सकते हैं। उनको जाके कहिए कि ऐसे ऐसे परेशानी है, मुझे ये लोग परेशान कर रहा है। उनको लास्ट में ये भी समझाइए कि देखिए अगर आप अप्रूव नहीं करिएगा तो मुझे लास्ट में बहुत सारे दूसरे रास्ते उसको अपनाना पड़ेगा। कंपनियां बहुत अच्छे से जान रही है कि अगर उसका कंप्लेन ऊपर गया तो उसको हो सकती है दिक्कत, इसीलिए वो आपका अप्रूव कर देगा। कोशिश करिए उससे फोन पे कांटेक्ट करिए, ईमेल आईडी जिसका मतलब कि प्रूफ हो सके उसको, अगर ऑफिशियल ईमेल है उस company का तो उसको मेल भेज करके पहले रिक्वेस्ट करिए। सारे रास्ते अपनाइए प्रेम वाला, मतलब कि लाड़ प्यार से जितना हो सके। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, वो जिद पे आ रहा हुआ है कि नहीं आपका KYC approve नहीं करेगा, तब सबसे लास्ट ऑप्शन है कि आप जो है pf पे कंप्लेन डाल सकते हैं। pf ऑफिस में कंप्लेन दो तरह से, एक लिखित में डालिए, रिटर्न एप्लीकेशन में पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आप अपना रीजनल जो pf ऑफिस है वहां कंप्लेन डाल दीजिए कि मेरा जो है company, जो पुराना company है जिसमें काम कर रहे थे वो KYC अपडेट नहीं कर रहा है। और दूसरा EPFO का ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पे ऑनलाइन आप कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं, उसमें आपका यूएन नंबर मेंशन करना होगा, जिस company में काम कर रहे थे उसका डिटेल्स, उसका नाम, सब कुछ मेंशन करना होगा। और आप वहां पे कंप्लेन में लिखेंगे कि मुझे जो है ये ये प्रॉब्लम है, मैं पैसा विड्रॉल करना चाहता हूं, लेकिन कंपनियां जानबूझ करके ये नहीं कर रही है। और उस company का अगर आपका पास pf नंबर है, मतलब ऑलरेडी company अप्रूव कर चुका है कि आप उस company में काम कर रहे थे, ये प्रूफ ही मिल जाता है। तो ऐसे कंडीशन में company पे हो जाएगी एक्शन और company गुस्साएगी, लेकिन लास्ट में उसको हर हाल में तो काम करना ही है। जिन लोगों को जानकारी नहीं है उनको कंपनियां बहुत परेशान कर रही है। मैं देख रहा हूं ये ऐसा हो रहा है, जान पहचान के लोगों के साथ हुआ। लगभग मेरे सर्किल में 8 से 10 लोग थे जिनके साथ ये प्रॉब्लम था। मैंने ये तरीका बताया, उसका प्रॉब्लम आज सॉल्व हो चुका है। वो पैसे को 100% जो है विड्रॉल कर चुके हैं, 100% गारंटी के साथ वो विड्रॉल किए हैं। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर करूं जिससे कि आप लोगों को हेल्प मिल सके। और कोशिश करिए कि अगर आपके सर्किल में किसी के साथ ऐसा प्रॉब्लम है तो वीडियो को शेयर करिए, उनको जानकारी बढ़ाइए, ताकि वो कभी किसी के अंडर में, कंट्रोल में न रहे, वो अपना लाइफ बिंदास जी सके।